चलिए आज हम बनाते हैं सूजी और नारियल की बहुत ही टेस्टी मिठाई। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Pammikirasoi में आप सबका स्वागत है। तो ये मैंने कढ़ाई में एक चम्मच घी डाल दिया है। अब मैं इसमें आधी कटोरी सूजी डाल के इसको ब्राउन होने तक अच्छे से भून लेंगे। और सूजी को एकदम जो है ना गैस का फ्लेम लो रखेंगे और उसमें हम भुनेंगे। फिर उससे इसका जो है ना सौंधा सौंधापन आएगा, सूजी जलेगा भी नहीं और अच्छे से भुन भी जाएगा। ये देखिए ऐसे कलर चेंज होने तक हमें सूजी को भून लेना है। सूजी हल्का ब्राउन होने लगा है। अब हम सूजी को निकाल लेते हैं। अब इसी कढ़ाई में हम एक चम्मच घी डाल के और ये मैंने कच्चा नारियल कद्दूकस करके लिया है और इसका जो ब्लैक वाला पार्ट होता है ना नारियल का ऊपर वाला, उसे मैंने हटा दिया था। इसे भी हम ऐसे ही एकदम लो फ्लेम पे भून लेंगे। देखिए ऐसे करके हमें ज़्यादा जो है नारियल को सुखाना नहीं है, ऐसे ही भून के अब हम इसे भी एक बर्तन में निकाल लेते हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे, ये खोया हमने पहले बना के रखा था, इसमें चीनी नहीं डाला था पहले, तो इसमें हमने डाल दिया है एक कटोरी चीनी का पाउडर। और मीठा आप अपने हिसाब से रखिए, कम या ज़्यादा आपको जितना रखना हो। फिर हम इसे ऐसे ही खोया में अच्छे से मिला लेंगे और जैसे जैसे ये खोया और चीनी का पाउडर गर्म होगा ना तो ये दोनों मेल्ट होने लगेगा। ये देखिए अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब हम इसे ऐसे थोड़ा सा ही चला के मिला लेंगे। फिर हम इसमें डाल देते हैं, पहले इस नारियल को डाल देंगे और इसे भी हम अच्छे से चला लेंगे इसमें। ये लड्डू एक बार आप बना के खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। अब हम इसमें डाल देंगे ये भुना हुआ सूजी, और सूजी हम थोड़ा पहले पूरा नहीं डालेंगे, जितना इसमें लगेगा हम उतना ही डालेंगे। देखिए ऐसे चलाते हुए हमें अच्छे से सूजी को इसमें मिक्स कर लेना है। हमारा सूजी, खोया, नारियल, चीनी सारा मिक्स हो गया है। इसमें हम चार इलायची कूट के उसका छिलका निकाल के फिर हम इसमें डाल देंगे। अब हम इसे भी मिला लेंगे। देखिए ये सब अच्छे से मिक्स हो गया। अब हम इसे दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। देखिए थोड़ा सा ठंडा हो गया है। अब हम इसका जो है आप अपने हिसाब से ज़्यादा छोटा या बड़ा जैसे भी है आप इसका लड्डू बनाएं। मैं थोड़ा छोटा छोटा ही बनाऊंगी, देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। ऐसे करके हाथों में थोड़ा सा घी लगा के फिर हम इसका लड्डू बना लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं मेरी रेसिपी आप लोगों को कैसी लगती है। Okay, bye.